फ्रेंड्स, एग्जाम्पल के तौर पर मान लीजिए कि आपने एक गाड़ी बुक की और उस गाड़ी से आपने 120 kilometre का सफ़र किया और फिर उस गाड़ी वाले ने आपसे 120 kilometre का 3500 रुपया लिया। तो आप कैसे जानेंगे कि उस गाड़ी वाले ने आपसे एक kilometre का कितना रुपया लिया? तो फ्रेंड्स, इसे जानने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें, ताकि जब भी कोई नई वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो फ्रेंड्स, इसे जानने के लिए हम सबसे पहले देखेंगे कि गाड़ी वाले ने कितने kilometre का कितना रुपया लिया। तो इसमें गाड़ी वाले ने 120 kilometre का 3500 रुपया लिया। तो एक एक नियम यानी कि यूनिटरी मेथड ये कहता है कि अगर हम 120 से 3500 को यानी कि kilometre से प्राइस को डिवाइड कर देंगे तो एक kilometre का कितना रुपया लगेगा ये पता हो जाएगा। तो चलिए 120 से 3500 को डिवाइड करते हैं। डिवाइड करने पर 29.16 आया, यानी कि गाड़ी वाले ने हमसे एक kilometre का उनतीस रुपया सोलह पैसा लिया। फ्रेंड्स, इस टाइप का कोई भी कैलकुलेशन हो आप इसी तरह कर सकते हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को ज़रूर Like करें। इसी तरह की और बहुत सारी वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को ज़रूर Subscribe करें।